सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। आज हम लोग unboxing करने वाले हैं vivo x fifty Pro का, जो कि चाइना में काफ़ी पहले लॉन्च हो चुका था, जो कि इंडिया में आपको देखने को मिलने वाला है। और फटाफट से इसका unboxing शुरू करते हैं। यहाँ पे अगर बात करेंगे फटाफट से फ़ोन की बॉक्स की, तो आप देख सकते हो सामने की तरफ vivo x fifty Pro का यहाँ पे सामने देखने को मिल जाएगा आपको लोगो। यहाँ पे फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ सेक्शन और मोबाइल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सेक्शन के नीचे आपको मिलता है सॉफ्ट सिलिकॉन केस के साथ में यहाँ पे सिम कार्ड इजेक्टर टूल, साथ ही यू एस बी टाइप सी का केबल, और यहाँ पे पावर ब्रिक देखने को मिल जाता है आपको, जिसका की पावर रेटिंग यहाँ पे थर्टी थ्री वैट्स की, मतलब कि थर्टी थ्री वैट्स का फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलता है इसी डिवाइस में। साथ ही आपको यहाँ पे ईयरफोन का भी सेट देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे इन ईयर स्टाइल के है, लेकिन यहाँ पे आप बोल सकते हो आईफोन की कॉपी है। यहाँ पे भी सारी चीज़ वो करते हैं। साइड में हमारे बढ़ते हैं Smartphone की ओर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है कुछ ऐसा दिखने वाला हमारा vivo x fifty Pro, जिसका कि डिस्प्ले आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाला आता है। डिज़ाइन के बारे में थोड़ा आगे चल के बात करेंगे, लेकिन अभी डिस्प्ले के बारे में आपको बता दूँ तो यहाँ पे आपको six point five six inches का डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको नाइन्टी पॉइंट सिक्स परसेंट का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है गाइस। यहाँ पे जैसा कि आपको देखने को मिल जाता है सिंगल पंच होल कैमरा, तो यहाँ पे फुल व्यू आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है। साथ ही इसमें आपको देखने को मिल जाता है H D R ten plus का सपोर्ट और नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, क्योंकि आपको इसमें सुपर एमोलेड का पैनल दिया गया है और आपको इसमें फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। और आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे optical in display fingerprint scanner दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिज़ाइन कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना अपना थॉट्स कि आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा। पीछे की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, उसका जो डिज़ाइन है यहाँ पे आपको ग्लास वाली बॉडी मिल जाती है। साथ ही आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा मैट फिनिशिंग वाला ग्लॉसी ग्रेडियंट का फिनिशिंग देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी लग रहा है गाइस मेरे यहाँ पे व्यू से अब अगर देखो तो। यहाँ पे आप अपने थॉट्स जरूर कमेंट करके बताना। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, यहाँ पे परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसमें आपको देखने को मिलता है क्वालकॉम का Snapdragon seven sixty five G वाला एस ओ सी, जो कि सेवन एन एम के ऊपर बेस्ड है गाइज। और यहाँ पे इसका जो साथ में आता है Adreno G P U six twenty, तो यहाँ पे गेमिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। इनफैक्ट आपका फ़ोन भी 5G सपोर्टेड होने वाला है, क्योंकि आपको Snapdragon seven sixty five G का एस ओ सी मिलता है, तो यहाँ पे फ़ोन काफ़ी स्मूथ होने वाला है। साथ ही आपको इसमें देखने को मिल जाता है android टेन और FunTouch O S ten point five का ओ एस। तो यहाँ पे आपको पता है vivo वाला टिपिकल ओ एस मिलता है, तो आपको ऑप्टिमाइजेशन भी उसी तरह देखने को मिलने वाला है। बाकी रैम वेरिएंट्स के बारे में बात करें तो आपको एट जी बी वाला ही रैम देखने को मिलता है, उसमें आपको स्टोरेज वेरिएंट मिल जाएंगे one twenty eight G B और two fifty six G B. U F S storage two point one का इसमें आपको सपोर्ट दिया गया है। आगे बात करते हैं फ़ोन के यहाँ पे बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे आपको four thousand three hundred fifteen M A H की बैटरी देखने को मिलती है। साथ ही आपको थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, मतलब कि fifty seven percent in thirty minutes आपका फ़ोन चार्ज होने वाला है। तो यही कुछ आपको स्पीड देखने को मिलेगा।
आगे चलते हैं, बात करते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के बारे में। तो यहाँ पे बात करते हैं फ़ोन के कैमरास के बारे में। तो यहाँ पे आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है, साथ ही इसमें आपको काफ़ी अच्छे सपोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, मतलब कि फीचर्स। तो यहाँ पे आपको जो अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा उसमें आपको गिम्बल ओ I S का सपोर्ट दिया गया है। आठ मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको ओ I S भी मिलता है और फाइव एक्स ऑप्टिकल जूम भी मिलता है। तेरह मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिलता है, साथ ही इसमें आपको देखने को मिल जाता है टू एक्स का ऑप्टिकल जूम भी और एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया गया है। तो कैमरा यहाँ पे सेटअप काफ़ी अच्छा निकल कर आता है। सेल्फी के बारे में बात करेंगे तो थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया सिंगल पंच होल कैमरा के अंदर। तो यहाँ पे सेल्फी की भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। यहाँ पे आपको three point five M headphone jack तो नहीं देखने को मिलता है, लेकिन आपको यहाँ पे कनेक्टर लगा के यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये थोड़ा डाउन साइड निकल कर आता है। तो बस गाइस ये था कुछ इसका छोटा सा एक क्विक unboxing और क्विक Overview आप कह सकते हो। पसंद आया तो बेशक लाइक कर लेना। रही बात फोन के प्राइसिंग और लॉन्च डेट के बारे में इंडिया के लिए, तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके देखना, आपको सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा, साथ में आपको फुल स्पेसिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। तो अभी के लिए गाइस बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद है तो बड़ा सा लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस करके आ रहे हो, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट दिखाओ चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आप सभी के लिए पहले पॉसिबल करवा पाता हूँ। तो यहाँ पे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियोस में, तो टेक केयर, गुड बाय।